टाइम्स के इस यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर अपने एक एपिसोड में, एक इंटरव्यू में एक एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात कराते हैं जिन्होंने इस देश के लिए कुछ अच्छा काम किया है और कर रहे हैं। और ऐसे ही श्रृंखला में आज हम हैं अनुज मिश्रा जी के साथ, जो मेडी ब्लिस भारत करके एक एनजीओ चला रहे हैं। आइए जानते हैं उनकी कहानी, उन्हीं की जुबानी क्या कर रहे हैं। हमारे साथ हैं अनुज मिश्रा जी। Welcome Anuj Mishra ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार। मेडीब्लिस भारत एक ट्रस्ट है जो कि कैंसर के ऊपर कार्यरत है। आप सबको जैसे पता है कि कैंसर एक हमारे जो भारत में बड़ी तेज़ी से बढ़ती हुई बीमारी है और ऐसा अनुमान लगाया गया है कि आने वाले समय में 2025 तक हर नौ व्यक्ति में एक व्यक्ति कैंसर से पीड़ित होगा। तो बहुत ज़रूरी है उसके ऊपर कार्य करना। हमने बहुत सारे अनुभवी डॉक्टरों से संपर्क किया, जैसे कि डॉक्टर जी के रथ, डॉक्टर मनोज शर्मा, और सबसे डिस्कशन के बाद इसका हमें ये अंदाज़ा लगा कि कैंसर कोई लाइलाज बीमारी नहीं है और कैंसर को जड़ से या भारत से ख़त्म किया जा सकता है। It's very much possible to eradicate cancer from the country.
Anuj sir, जैसे कि आपने बोला कि कैंसर आज की डेट में बहुत ही एक रेगुलर बीमारी हो गई है और सबको हो रही है, क्या रीज़न है इसका? पहले ऐसा नहीं होता था, कैंसर इक्का दुक्का लोगों को कभी कदार हुआ करती थी। मैं चाहते कुछ लोग, कुछ ऐसा पॉइंट क्या है, क्या ट्रिगर हो रहा है, क्या ऐसी चीज़ लोग गलत खा रहे हैं, कर रहे हैं कि कैंसर बढ़ रहे हैं? क्योंकि जो लोग जिनको नहीं हुआ एटलीस्ट वो लोग सतर्क हो जाएं। मैं चाहूँगा आप इस पर प्रकाश डालें थोड़ा सा।
बेसिकली क्या है कि हमें अपने लाइफ स्टाइल चेंजेस करने पड़ेंगे। वापस से हमें वो लाइफ स्टाइल अपनानी पड़ेगी जो पहले हमारे पूर्वज अपनाते थे। सुबह की अपनी क्रिया प्लस फ़ोन से थोड़ा दूरी, और जो खान पान हम खा रहे हैं वो शुद्ध खाएं, कोशिश करें कितना शुद्ध खा सकते हैं, फास्ट फूड कम से कम करें। ये कुछ चीज़ें हैं जिनको ऊपर अमल करके हम इससे थोड़ा दूरी बना सकते हैं। हमने अपना जो मिशन लिया मेडीब्लिस भारत का टू इरेडिकेट कैंसर, उसमें हमने अनुभवी डॉक्टरों से संपर्क करके ये एक प्रोग्राम बनाया हुआ है जिसके ऊपर हम 360 डिग्री कैंसर को अप्रोच करते हैं और उसको ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। उसमें तीन पहलू बनाए हैं हमने। पहले चरण में हम देखते हैं हम कैंसर के प्रति अवेयरनेस, जो कि आपने बोला कि लोगों को पता नहीं है, अनजाने में कुछ ऐसा कर बैठ रहे हैं जो वो कैंसर के नज़दीक पहुंच जा रहे हैं। तो अवेयरनेस बढ़ाने की बहुत सख्त ज़रूरत है। हमारी ट्रस्ट मेडीब्लिस भारत इस अवेयरनेस की मुहिम पे काम कर रही है, अवेयरनेस बढ़ा रही है। साथ ही साथ वैक्सीनेशन भी पॉसिबल हैं जो महिलाओं को दिए जा सकते हैं, कन्याओं को दिए जा सकते हैं। 12 से 26 वर्ष तक की उम्र के लड़कियों को ये दी जा सकती है, जिसके ऊपर भी हमारी ट्रस्ट काम कर रही है।
सेकेंड चरण में हमें, हमने डॉक्टरों ने हमको समझाया कि भाई अगर आप इसको अर्ली डिटेक्ट कर लो तब भी इसको ख़त्म किया जा सकता है। तो हम अर्ली डिटेक्शन कुछ एडवांस्ड।
अभी अभी कहाँ है आपका ऑफिस और कैसे थोड़ा लोग बारे में बताएं कि आपका बेस क्या है, कहाँ पे है और कितने लोग कैसे कवर कर रहे हैं आप पूरे इंडिया में?
हमारा ऑफिस नोएडा में स्थित है, सेक्टर साठ में, और हमारे साथ बहुत सारे अनुभवी लोग जुड़े हुए हैं, प्लस हमारी अपनी खुद की टीम जुड़ी हुई है। कुल मिला के हम टोटल सौ लोग काम कर रहे हैं अभी इस मिशन पे, और हमें आह्वान है हमारा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मुहिम में हमारे साथ जुड़ें ताकि हमको सफलता जल्दी मिले। तो मैं आपको
कोई कोई अगर कोई किसी को कैंसर है और वो डिटेक्ट होगा, कैसे वो आपसे कांटेक्ट कर सकता है?
तो हमारा नंबर है eight five double eight zero nine three nine two nine, जिस नंबर पे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप हमें जब संपर्क करेंगे इस नंबर पे, हम आपको प्रॉपर कंसल्टेशन, गाइडेंस और प्लस अगर आपको कैंसर है तो हम आपको वो भी सुविधा बताएंगे कहाँ पे इसका मुफ्त इलाज हो सकता है।
तो ये तो वो लोग हो गए जिनको कैंसर है और वो निकला। मान लीजिए कोई सेंटर खोलना चाहता है केरल में या असम में, टू में उस कुछ आपसे जुड़ के कुछ करना चाहता है तो उसके लिए भी कुछ है प्रोविज़न?
हम हमारा आह्वान है कि जो लोग हमारी इस मुहिम में हमारा साथ देना चाहते हैं वो हमें संपर्क कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अपना नंबर बताया eight five double eight zero nine three nine two nine. हमारा भी अपना खुद का भी ये वो मोटो है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा cancer early detection centres establish करें ताकि होने होते ही हमें जानकारी मिल जाए कि इस व्यक्ति को कैंसर है, और हम उसका कैंसर का आजकल मार्कर्स अवेलेबल हैं, आजकल बड़े आधुनिक इंस्ट्रूमेंट्स अवेलेबल हैं जिनसे आप चेक कर सकते हो कि भाई इस व्यक्ति को कैंसर हो गया है। और अगर हम अर्ली स्टेज में डिटेक्ट कर लेते हैं तो उसके ट्रीटमेंट के लिए बहुत अच्छी भारत सरकार ने भाभा एटॉमिक सेंटर की मदद से समीर ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके एक आधुनिक मशीन बनाई है, जो कि थर्ड मशीन है वर्ल्ड में ऐसी, जो कि कैंसर को बिल्कुल पॉइंट पे उसको रेडिएशन दे के ट्रीट करती है।
समीर चेन्नई, हाँ।
सिद्धार्थ नाम रखा गया उस मशीन का। ये लाइनेक एक्सेलरेटर है। ये मशीन की खासियत ये है कि कम से कम समय में, केवल तीन मिनट के समय में ये मशीन आपके कैंसर के इलाज, वो एटलीस्ट एक इनिशियल रेडिएशन आपके उस पॉइंट पे दे देती है ताकि वो जो कोशिकाएं जिनकी वजह से आपको कैंसर के सेल्स बढ़ रहे हैं उनको मार देती है। और इसके कुछ सेटिंग्स हैं वो आपको लेनी पड़ती हैं और आप पूरी तरह बिल्कुल फिट हो सकते हैं।
तो ये मशीन अभी आप मतलब ये आप खुद करते हैं या हॉस्पिटल्स को देते हैं और हॉस्पिटल इनको प्रयोग करेगा, कैसे? मतलब आपका अपना हॉस्पिटल है, थोड़ा लोग बताएं, इसमें थोड़ा क्लैरिटी चाहिए हमें।
हम हम अभी अभी फ़िलहाल तो हम इन मशीनों को हॉस्पिटल्स को दे रहे हैं क्योंकि हमारे पास अभी इतनी सुविधाएं नहीं हैं और अर्थव्यवस्था भी थोड़ा सा हमें देखनी है कि भाई हम, पर हमारा आगे आने वाले समय में हमारा एम यही है कि हम कुछ ऐसे सेंटर्स बनाएं जहाँ पे ये रेडिएशन थेरेपी, अर्ली डिटेक्शन और और वैक्सीनेशन दिया जाए।
सरकार से कोई आप मदद चाहते हैं? सरकार से कोई आप मदद चाहते हैं?
सरकार से हमारी आह्वान है कि सरकार हमारी ट्रस्ट को सपोर्ट करे फाइनेंशियली और हमारे साथ आके जुड़ जाए और हमें हम हम उनके साथ जुड़ना चाहते हैं और इस मिशन को हम पूरे भारत में फैलाना चाहते हैं। हम उनसे वादा करते हैं अगर सरकार हमारे साथ जुड़ती है तो इस मिशन को हम पाँच साल के अंदर पूरे भारत में फैला देंगे और और आप देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोग अर्ली डिटेक्ट हो रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सीनेट हो रहे हैं और कैंसर का प्रभाव कम से कम होने लग जाएगा।
बिल्कुल। तो ये साथ ये थे हमारे साथ अनुज मिश्रा जी मेडिब्लिस भारत से। किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन करना हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, सर का नंबर नीचे दिया हुआ है और आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं।
Eight five double eight zero nine three nine two nine.
Sir ने नंबर दोबारा ही बता दिया, हम अपने कमेंट बॉक्स में भी सर का नंबर दे देंगे। आपको कोई भी तरह किसी भी क्वेरी है प्लीज़ आप कॉन्टैक्ट करें। Thank you so much, thank you.
ठीक है, एक मेरा भी।